Now guys skill set में सबसे पहले तो अभी हम लोग ये जो भी ट्रेडिंग वगैरह करने जा रहे हैं, अगर हम लोग ये स्किल डेवलप करने पे फोकस कर रहे हैं तो हमारा तो इंटेंशन ही एक है ना कि हमको पैसा बनाना है, राइट? ऑब्वियसली अर्न करना है, स्किल्स डेवलप करने पे फोकस कर रहे हैं, अल्टीमेट गोल है कि हमको पैसा कमाना है, राइट? एंड हमारे जो भी राइटिंग में ड्रीम्स हैं वो सब भी most of the dreams fulfil होंगे जब हम लोग यहाँ से ये हमारे स्किल सेट की वजह से फाइनेंशियली स्ट्रांग हो जाएंगे, करेक्ट? सो गाइस प्रैक्टिकली अगर बताऊं तो there are two types, two ways to earn from the market, right? कौन से टू वेज हैं? आ, दो ही तरीके हैं, या तो हम लोग पहले बाय करेंगे, राइट, बाद में सेल करेंगे, या फिर हम पहले सेल करेंगे बाद में बाय करेंगे। ओके, हमारा एंट्री सिंगल होगा और एग्जिट दो तरीके के हो सकते हैं, या तो लॉस पे एग्जिट करेंगे या तो प्रॉफिट पे एग्जिट करेंगे, राइट? सो हमको ये तीनों पॉइंट्स ही डिसाइड करनी है। अब आज से लेके एंड तक हम जो भी स्टडीज करेंगे वो सिर्फ ये तीनों पॉइंट्स के लिए करने वाले हैं। कैन यू इमेजिन ये तीनों पॉइंट्स का इंपॉर्टेंस? पूरा गेम ही इसी पे, राइट, कि हम लोग राइट टाइम पे एंट्री लेने चाहिए, हमारा एंट्री पॉइंट इस तरीके से हो कि हमारा टारगेट अचीव हो जाए, राइट, टेक प्रॉफिट अचीव हो जाए, ओके? और हमारा स्टॉप लॉस भी इस तरीके से डिसाइडेड होना चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा प्रोबेबिलिटी हो कि स्टॉप लॉस हिट ना हो, राइट? मतलब स्टॉप लॉस हिट होने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम होनी चाहिए, उस तरीके से स्टॉप लॉस रखेंगे। सो गाइज हम लोग जो भी लर्निंग्स करेंगे, हम लोग प्राइस एक्शन देखेंगे, बहुत सारी चीजें डिटेल में, प्राइस एक्शन में भी बेसिक सी चीजें भी देखेंगे, ओके? सो जब हम लोग बेसिक प्राइस एक्शन देखेंगे, सो फॉर एग्जांपल एक बेसिक प्राइस एक्शन होगा कि round number can act as a support और रेजिस्टेंस, राइट? तो वो बेसिक प्राइस एक्शन हम लोग इसमें यूज करेंगे, राइट, स्टॉप लॉस में। कैसे? मतलब हमारा स्टॉप लॉस सपोज हमारी स्ट्रेटेजी के हिसाब से आ रहा है 1102.4, ये हमारी स्ट्रेटेजी के हिसाब से स्टॉप लॉस है, ओके? अब हमारी स्ट्रेटेजी के हिसाब से ये स्टॉप लॉस है, लेकिन हमको एक बेसिक प्राइस एक्शन कॉन्सेप्ट भी आता है जिसमें ये बोला गया है कि 1100 can act as a support, right? Now अगर मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा ड्रॉ करके दिखाऊं, लेट से हम लोग ने प्लान किया है कि यहाँ पे एंट्री लेंगे, ये स्टॉप लॉस है, राइट, और स्टॉप लॉस का पॉइंट है 1102.4, राइट, और एंट्री का पॉइंट है लेट से 1120, राइट, सपोज, और हमारा टारगेट आ रहा है जस्ट मैं एकदम रफ कैलकुलेशंस कर रहा हूं, let's say 1141.2, right. This is just an example, obviously two is to one होगा, ये टू इज टू वन नहीं है, मैंने जस्ट रफ कैलकुलेशंस किए, right. Now understand guys clearly, 1120 हमारा एंट्री पॉइंट है, ओके, और हमारा स्टॉप लॉस 1102.4 है। लेकिन हमको एक बेसिक प्राइस एक्शन आता है कि प्राइस बहुत ज्यादा टाइम ऐसे होता है कि राउंड नंबर जो 1100 होगा ना, उस पे सपोर्ट लेके ऊपर आ सकता है, करेक्ट। ये हम बेसिक प्राइस एक्शन भी सीखने वाले हैं, ओके। तो इसकी वजह से क्या होगा, हम लोग हमारा स्टॉप लॉस 1102.4 ना रख के हम रखेंगे 1099.5, सपोज राउंड नंबर 1100 के नीचे, करेक्ट। तो इसीलिए गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि भले बेसिक प्राइस एक्शन हो, लेकिन हमको उस पे भी बहुत ज्यादा फोकस करना है। सो, आज से स्किल सेट से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, राइट। सो हम लोग प्राइस एक्शन पे जब पहुंचेंगे तब बहुत ज्यादा डिटेल में देखना है। Most important here again point is, let's say हमारा टारगेट आ रहा है 1204 सपोज, राइट। तो हम क्या करेंगे गाइज, ये 1204 नहीं रख के हम 1199 रखेंगे, ओके। तो अब आपका क्वेश्चन आ सकता है कि सर अगर इसको भी दूर लेके आए और इसको नजदीक लेके आए, राइट, तो हमारा एंट्री पॉइंट यहां पे, तो हमारा reward to risk ratio two is to one compromise हो जाएगा, मतलब टू इज टू वन तो मिलेगा ही नहीं। स्पेलिंग राइट है ना? हाँ, ओके। सो गाइज अंडरस्टैंड, हमने स्टॉप लॉस को नीचे लेके आए, लेट्स से हमारा ओरिजिनल स्टॉप लॉस जो भी था, राइट, उसको हम लोग नीचे लेके आके यहाँ पे स्टॉप लॉस लेके आए, राइट, और एंट्री पॉइंट को हम लोगों ने रिवाइज किया 1204 से लेके यहाँ पे लेके आए entry, sorry target, okay, original target was this, but हम लोग उसको नीचे लेके आए, स्टॉप लॉस को भी नीचे लेके आए। अब गाइस अंडरस्टैंड, हमारा reward to risk ratio two is to one से हटके सपोज one point nine is to one हो गया हो इस चीज की वजह से, तो हम one point nine is to one को एक्सेप्ट नहीं करने वाले, हमको मिनिमम टू इज टू वन चाहिए ही चाहिए, ओके। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एंट्री पॉइंट को भी एडजस्ट करेंगे, करेक्ट। मतलब एंट्री पॉइंट हम लोग डीपर लेंगे, 1120 पे नहीं लेके 1118 पे ले सकते हैं, राइट। तो हम एंट्री पॉइंट्स चेंज करते रहेंगे जब तक हमारा स्टॉप लॉस एंड टारगेट के बीच का रेशियो टू इज टू वन नहीं मिलता है, ओके। सो हम इसको एक्सेप्ट नहीं करके वापस एडजस्टमेंट करेंगे एंट्री पॉइंट में ताकि टू इज टू वन टारगेट मिल जाए।
ओके, तो ये हम लोगों ने एडजस्ट क्यों किया? क्योंकि बेसिक प्राइस एक्शन है कि राउंड नंबर पे प्राइस रेजिस्टेंस कर सकती है, राइट। बेसिक प्राइस एक्शन है कि राउंड नंबर पे प्राइस सपोर्ट ले सकती है, तो इसीलिए स्टॉप लॉस एंड टारगेट को थोड़ा एडजस्ट किया। तो एंट्री को उतना एडजस्ट करेंगे जितना हमको मिनिमम टू टू वन मिले, right, pure business. Okay, so ये पॉइंट आपको अभी नहीं क्लियरली समझी तो नो वरीज। इंपॉर्टेंट is कि हम लोग अभी से हर एक पॉइंट पे फोकस करेंगे, क्योंकि हर एक पॉइंट कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल्स में हमको आगे काम आएगी। Okay fine, now guys understand, यहां पे अगर हमारा व्यू पॉइंट बुलिश है, मतलब बुलिश व्यू पॉइंट मींस मुझे लग रहा है कि प्राइस ऊपर जाएगा, राइट। अब मुझे क्यों ऐसे लग रहा है? हो सकता है मैंने फंडामेंटल्स देखा हो, टेक्निकल देखा हो, इंडिकेटर देखा हो, पता नहीं, बट अगर मेरा व्यू पॉइंट बुलिश है, मुझे लग रहा है कि प्राइस ऊपर जाएगी, तो मैं लॉन्ग का ट्रेड लूंगा। लॉन्ग का ट्रेड लूंगा मतलब मैं पहले बाय करूंगा, एंट्री के टाइम मैं बाय करूंगा, उसके बाद सेल करूंगा एग्जिट के टाइम, राइट। और अगर मेरा व्यू पॉइंट बेयरिश है, मुझे लग रहा है कि प्राइस नीचे आएगी, तो मैं पहले शॉर्ट पोजीशन लूंगा, it means पहले सेल करूंगा, बाद में बाय करूंगा। Okay, short trade is possible only in intraday if we trade in spot या कैश मार्केट, और else it is possible in futures. ये आपको ऑलरेडी हम लोग बता चुके हैं, correct. So now it is clear guys, okay, कि हम दो तरीकों से पैसे बना सकते हैं। अब गाइस आपको ये समझना है कि ये तीनों पॉइंट्स हमको मिलेंगे कहां से, राइट। अब हम जो भी डिस्कस करेंगे ये तीनों पॉइंट्स को डिसाइड करने के लिए, राइट, यही तीनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, इन्हीं तीनों पॉइंट्स से पैसे मिलने वाले, राइट। ये तीनों पॉइंट्स आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग इतनी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, करेक्ट। तो ये पॉइंट्स हमको मिलेंगे कहां से गाइस? एंट्री पॉइंट जो है ये हमको मिलेगा हमारी स्ट्रेटेजी से, ओके। एंट्री पॉइंट मिलेगा हमको हमारी स्ट्रेटेजी से, राइट। स्टॉप लॉस पॉइंट जो है, ये स्टॉप लॉस पॉइंट भी हमको मिलेगा हमारी स्ट्रेटेजी से। Simple, entry point and stop loss point, जो भी हम तीन स्ट्रेटेजीज करने वाले हैं वो स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंगली हमको एंट्री पॉइंट्स मिलने वाले हैं, राइट। टारगेट जो पॉइंट है, टेक प्रॉफिट पॉइंट, मतलब ये टारगेट पॉइंट है, राइट। ये हमको मिलेगी risk management, money management, reward to risk ratio rules के हिसाब से, मतलब टू इज टू वन वाला rule, simple two is to one वाला, right. So two is to one rules के हिसाब से हमको ये पॉइंट मिलेगी।
अब चौथी पॉइंट भी हमको डिस्कस करनी होगी, वो है पोजीशन साइज, कि कितने शेयर्स में बाय या सेल करना है। सो, कितने शेयर्स में बाय या सेल करना है, अगेन वो भी रिस्क मैनेजमेंट मनी मैनेजमेंट से पता चलेगा। वो हमको स्ट्रेटेजी नहीं बताएगी कि कितने शेयर बाय कर या सेल कर, राइट। वो हमारा risk management money management rules हमको बताएंगे, correct, simple. So now understand guys, ये तीनों पॉइंट्स हमको मिलने वाले हैं स्ट्रेटेजी से, बाय सेल uh, जो भी है, लेट्स से ये एंट्री पॉइंट, ये एग्जिट टेक प्रॉफिट मतलब टारगेट पॉइंट, और ये स्टॉप लॉस पॉइंट है, राइट। ये हमको मिलने वाले हैं स्ट्रेटेजी से, लेकिन हम एंट्री पॉइंट को, स्टॉप लॉस पॉइंट को और टारगेट पॉइंट को, तीनों को एडजस्ट कर सकते हैं। ओके, एडजस्ट कर सकते हैं इन द सेंस व्हाट, हमारे एडिशनल नॉलेज, मतलब उसमें बेसिक प्राइस एक्शन हो गया या बहुत सारे एडिशनल नॉलेजेस आप देखोगे, राइट, कि हमको लग रहा है कि यहाँ पे स्टॉप लॉस है लेकिन और एक सपोर्ट स्ट्रॉन्ग यहाँ तक है, तो हम फिर स्टॉप लॉस एडजस्ट करेंगे इसके नीचे, काइंड ऑफ। ओके, सो हम तीनों को एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन एक बेसिक हमको ये दोनों पॉइंट्स कहां से मिलेगी, स्ट्रेटेजी से। ओके, अब ये तीनों पॉइंट्स हमको स्ट्रेटेजी से मिलेगी, तो स्ट्रेटेजी होने के लिए, स्ट्रेटेजी से entry point, take profit, stop loss point मिलने के लिए हमारे पास स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, correct. So we should have strategy to decide entry point, take take profit point या स्टॉप लॉस पॉइंट, राइट। मतलब हम लोग एंट्री पॉइंट और स्टॉप लॉस पॉइंट स्ट्रेटेजी से मिल जाएगी, फिर ये इन दोनों पॉइंट्स की मदद से risk management money management rule के हिसाब से ये भी हम आइडेंटिफाई करेंगे, राइट। इट मींस व्हाट कि हमारे पास स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, simple, right. Now strategy can be based on fundamental analysis और टेक्निकल एनालिसिस। अब हम थोड़ा सा स्ट्रेटेजी के टाइप्स डिस्कस करेंगे और फिर एक स्ट्रेटेजी का टाइप जो सबसे बेस्ट है प्राइस एक्शन, पूरा कंप्लीट लर्निंग सिर्फ प्राइस एक्शन पे करेंगे, राइट। आपको ये नॉलेज होना इंपॉर्टेंट है गाइस कि स्ट्रेटेजी या फंडामेंटल एनालिसिस या टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे हो सकती है, ओके।